ये गाइस अगर आप टिक टोक के उपर वीडियो बनाते हैं तो आपको काफी सारे ऐसे टूल्स और एक्सेसरीज चाहिए होती हैं जिनके मदद से आप टिक टोक के उपर प्रोफेशनल वीडियो बना सकते हो तो गाइस आज के टो में मैं को ऐसी पांच चीजे बताने वाला हूँ अगर आप इन पांचों चीजों का यूज करते हो टिक टोक के उपर तो गाइस आप एक अच्छी और परफेक्ट वीडियो बना सकते हो और गाइस आपकी वीडियो अच्छी चलने वाली हैं और लाइक् तो गाइस टिक टोक की वीडियो को अगर आप प्रोफेशनली बनाना चाते हो तो गाइस इसके लिए जो सबसे पहला टूल होता है वो है गाइस कैमरा स्टेंड आपकी वीडियो के लिए काफी बड़ी है अगर आप गाइस सिंगल ही अपनी वीडियो को बनाते हो यानि कि आपके पास कोई और बंदा नहीं है आपकी वीडियो को सूट करने के लिए आपको ऐसा कैमरा स्टेंड चाहिए होगा मैंने अपने यूटूब चैनल के ऊपर काफी सारी कैमरा स्टेंड के ऊपर वीडियो बनाई है उनकी अन्बॉक्सिंग की है और रिविवी भी किया है खोऑर आपको मेրे चैनल में वीडियो मिल जाएंगी काफी सारी ऐसे हैं जो मने बता है जो काफी सस्थे हैं और गाइस मैंने काफी जारा का इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर चेक कर सकते हैं और अगर आप एक सिंगल ही एपनी वीडियो को बना रहे हो यानि कि कोई और नहीं है आपके पास कोई बंदा रिकोड करने के लिए तो ऐसे सबसे बेस्ट रहने वाला तो गाइस टिक टोक की वीडियो को प्रोफेशनली बनाने के लिए जो सेकेंड टूल होता है वह गाइस रिंग लाइट तो आपको थोड़ा सा खर्चा करना होगा आपको इससे बड़े वाली रिंग लाइट लेनी होगी जैसे कि आपने कई बार मंजूल वाली वीडियो फैस प्रोफेशनली बनाने के लिए जाएट लेनी होता है वह गाइस बड़े वाली रिंग लाइट ले सकते हैं तो वह रिंग लाइट काफी बड़ी आउती है और वह आपकी क्वाली इस्क्रिप्शिन के इंदर इस रिंग लाइट का रिवियू मिल जाएगा आप उस वीडिय जो यह वाली रिंग लाइट है इसके इंदर सेल डलते हैं बट गाइस वह वाली रिंग लाइट काफी बड़ी है वह आपकी बिजली से भी चल जाएगी तो आप उसको खरी सकते हैं तो गाइस टिक्टो की प्रोफेशनल वीडियो बनाने के लिए जो नेक्स्ट टूल है व आपको कोई ऐसा मोबाइल लेना हुआ जिसका कैमरा काफी अच्छा हो और उसकी क्वैल्टी काफी अच्छी हो काफी सारे आपको ऐसे मोबाइल मिल जाएंगे जिनका एमपी तो ज्यादा हुआ बट गाइस उसकी क्वैल्टी अच्छी नहीं होने वाली तो काफे सारे ऐसे मोबाइल मिल जाएंगे जिनका कैमरा काफी अच्छा है वाइस मैंने आपको इसी चैनल के अंदर काफी सारे ऐसे मोबाइल बताएं थे जो आपको TikTok के लिए अच्छे रहने वाले हैं वाइस आपको उस वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्चन के अंदर मिलेगा उस वीडियो के अंदर मैंने बताया था कि कौन-कौन से मोबाइल से आप अच्छी वीडियो को रिकोर्ड कर पाओगे उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिलेगा आप जाकर उस वीडियो को चेक कर सकते हैं अगर आपकी अच्छा मुबाइल है तो आप उसको अच्छे से रिकोर्ड कर पाओगे और आपका मुबाइल वो हैंग नहीं होने वाल है अगर उसका प्राइस भी अच्छा है और वो बजट के अंदर आपको मिल जेगा और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जेगा जो मने फोन तो आपको प्रोफेशनल वीडियो को रिकोर्ड करने के लिए जो नेक्स्ट और फॉर्फ टूल है वो है अपका बैक्ग्राउंड आपने कई बार जो बैक्ग्राउंड होता है उसको आपने चेंज करना होता है आपने काफी सारे ऐसे टिक्टोकर देखेंगे जो अपने ब प्रोफेशनल में रिकोर्ड करना चाहते हो तो इसके लिए आपको एक अच्छा बैक्ग्राउंड भी होना जरूरी है इसके लिए यहां पर बैक्ग्राउंड का यूज कर सकते हैं मैंने अपने इसी चैनल के अदर काफी सारी ऐसी वीडियो बनाई है जिनके अंदर मैंने बताया है कि आप अपने वीडियो के बैक्ग्राउंड को कैसे यहां पर ब्लैक कर सकते हो या फिर उसको चेंज कर सकते हो आप जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं इन कलोट का प्राइस काफी कम है यह आपको 80 रुपे 100 रुपे यानि कि आपको अगर एक मीटर लेना है फि इस टाइब के बैक्ग्राउंड आपको किसी भी कपड़े वाली दुकान के अंदर मिल जाएंगे आप जाकर ले सकते हैं आप इन कपड़ों को ओनलाइन बिल्कुल भी मत मगाना क्योंकि वहां पर प्राइस ज्यादा पड़ने वाला है वहां पर यह आपको डैसों से 300 रु फ्री के बारे में तो सुनाये हो ओगा तो फ्री काफी बड़िया होती है और अपने फोन से दूर खड़े हो अपनी वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए आपको वाला साउंड जो आपकी वीडियो के अंदर बज़ रहे है वो आपको सुनाई ना दे आप इस के लिए ब्ल वाला है इसका benefit यह होगा कि आप जारा दूर खड़े होंगे तो भी आपको गाना सुनाई देगा और गाइस आप उसके उपर अच्छे से lip-sync कर पाओगे और गाइस आपकी वीडियो भी बिल्कुल perfect बन जाएगी इस Bluetooth hands-free के काफी सारे आपको मिल जाएगे Amazon Flipkart के उपर आप टिक्टोक के बारे में कुछ और कुछ चाते हैं तो कमेंट कर सकते हैं और गाइस मैं इसके उपर और वीडियो बनाने वाला हूँ तो आप मुझे फोलो कर सकते हैं वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा ठैक्स फॉर वाचिंग